दोस्तों, जितने भी स्टूडेंट 2023 में CUET का एग्जाम देने वाले हैं, आज का यह वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंटफुल होने वाला है, ठीक है। आज की इस वीडियो के माध्यम से हम लोग दोस्तों General test, आप सभी को पता होगा कि CUET Exam में General test से, मैथ से, जीके Gs, करंट अफेयर्स और रीजनिंग से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जीके Gs से आपकी CUET Exam में जिस टाइप से क्वेश्चन पूछे गए और पूछे जाएंगे उसी से संबंधित हर एक क्वेश्चन को करवाया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना है और अच्छी तरह से देखना है ताकि आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर याद हो जाए, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट क्या होते हैं कि वीडियो को आधा अधूरा देकर छोड़ देते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यदि आप CUET Exam को यदि आप क्रैक नहीं करते तो आपका कोई भी कॉलेज में एडमिशन नहीं होगा और ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं, ठीक है। इसलिए आपको अच्छी तरह से पढ़ाई करना है और अच्छे नंबर लेकर के आना है ताकि आपका अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो पाए। दोस्तों मैं लास्ट में एक क्वेश्चन का आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिखने बोलूंगा, तो आप उस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज की सुपर फास्ट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड जो कि आपके स्क्रीन पर है कि तरंग चलती है तो वे अपने साथ ले जाती है। दोस्तों जब तरंग चलती है तो वे अपने साथ क्या ले जाती, तो ऊर्जा ले जाती है, ठीक है। राइट आंसर क्या हो जाए दोस्तों, ऊर्जा। जब एक जब दोस्तों ध्वनि तरंग जैसी यांत्रिक तरंग यात्रा करती है तो यह ऊर्जा के साथ साथ संवेग भी स्थानांतरित करता है, ठीक है। तो ऊर्जा या फिर संवेग में आपका जो ऑप्शन रहेगा आपको सही आंसर कर देना पड़ेगा, ठीक है। दोस्तों मैं आपको यहाँ पे ऑप्शन नहीं दे रहा हूँ क्योंकि दोस्तों आपके CUET Exam में वहाँ पे ऑप्शन दिए जाएंगे, ठीक है। तो यदि आप क्वेश्चन को पढ़े रहेगा तो आप आसानी से वहाँ पे कर पाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन दूसरा में आपसे क्या पूछा गया है कि सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है। दोस्तों आपको बताया कि जब सूर्य ग्रहण लगता है उस समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है, तो उस समय किरीट भाग दिखाई देता है। राइट आंसर किरीट हो जाए। दोस्तों सूर्य ग्रहण से कई क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं, ठीक है। आपको सबसे पहले बताना है कि जो सूर्य ग्रहण है ये कब लगता है, ठीक है। तो जब दोस्तों जब सूर्य और पृथ्वी के बीच दोस्तों जब चंद्रमा आ जाएगा तो सूर्य ग्रहण लगेगा, ठीक है। कब? जब सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा यानी मून आएगा तब सूर्य ग्रहण लगेगा, ठीक है। दोस्तों बात करें सूर्य पृथ्वी से सूर्य की दूरी कितनी है, तो पृथ्वी से सूर्य की जो दूरी है वो चौदह पॉइंट नाइन सिक्स लाख वर्ग किलोमीटर है, यानी लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर लगभग, ठीक है। बात करें दोस्तों सूर्य का जो प्रकाश है वो पृथ्वी तक आने में कितना टाइम लगता है, तो आठ मिनट सोलह सेकंड का टाइम लगता है, ठीक है। दोस्तों आपको हर एक क्वेश्चन को डिटेल बाय डिटेल पढ़ना है ताकि आपका CUET Exam में कहीं से भी क्वेश्चन पूछ दे आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन तीसरा में क्या है कि कपड़ों से जंग के धब्बे हटाने के लिए प्रयोग किया जाता है। दोस्तों कपड़ों से ये जो जंग के धब्बे हैं इसे हटाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो ऑक्जेलिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑक्जेलिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर में है कि गन्ने में लाल सड़न रोग किसके कारण उत्पन्न होता है। तो दोस्तों ये जो गन्ने में लाल सड़न रोग उत्पन्न होता है ये कवकों द्वारा होता है, ठीक है। राइट आंसर क्या हो जाएगा, कवकों। गन्ना की बात करें दोस्तों तो गन्ना का जो सबसे अधिक उत्पादन होता है वो यूपी राज्य में होता है, ठीक है। बात करें यूपी राज्य तो यूपी राज्य जो है वो जनसंख्या की दृष्टि से सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य जो है वो यूपी राज्य ही है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन फाइव में क्या पूछा गया है कि टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो टेलीविजन है इसका जो आविष्कार है वो किसके द्वारा किया गया? तो इसके आविष्कार दोस्तों जे एल बेयर्ड के द्वारा किया गया, ठीक है। बात करें दोस्तों ये जो टेलीविजन है इसका जो सर्वप्रथम प्रयोग है ये छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी को, ठीक है, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी को दोस्तों सर्वप्रथम कार्यशील टेलीविजन तंत्र का प्रदर्शन किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन सिक्स में क्या पूछा गया है कि किस प्रकार के ऊतक शरीर के सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? दोस्तों किस प्रकार के जो ऊतक है वो शरीर के सुरक्षा कवच के रूप में कार्य करते हैं? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? एपिथेलियम ऊतक, ठीक है। ऊतक की बात करें दोस्तों तो आप लोगों ने नाइन क्लास में पढ़ा होगा कि ऊतक किसे कहते हैं। तो किसी जीव के शरीर में कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहते हैं, ठीक है, या फिर जिनकी उत्पत्ति एक समान हो तथा वे एक विशेष कार्य करते हैं उसे ऊतक कहते हैं, ठीक है। वही दोस्तों कोशिका की बात करें तो कोशिका का जो खोज है वो रॉबर्ट हुक के द्वारा किया गया था। कब किया गया था? तो उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में दोस्तों कोशिका का खोज रॉबर्ट हुक के द्वारा किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन में है कि मनुष्य ने सर्वप्रथम किस जंतु को अपना पालतू बनाया? दोस्तों मनुष्य जो है मानव है वो सबसे पहले कौन सा जानवर या फिर जंतु को दोस्तों पहला जो है वो पालतू जानवर बनाया था? तो कुत्ता राइट आंसर हो जाएगा डॉग, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन बजा रहे हैं ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोग हर एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया? तो दोस्तों राइट आंसर हो गया डेवी, ठीक है। डेवी ने दोस्तों सर्वप्रथम बर्फ को बर्फ के दो टुकड़ों को घिसकर पिघला दिया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन नाइन में है कि हीरा चमकदार क्यों दिखाई दोस्तों आप लोग पता होगा दोस्तों कि हीरा जो है वो हमेशा चमकता है, तो ये किस कारण से चमकता है, ठीक है। तो राइट आंसर हो गया सामूहिक आंतरिक परावर्तन के कारण दोस्तों हीरा जो है वो हमेशा चमकदार दिखाई देता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन टेन में क्या पूछा गया है कि गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया पाया जाता है? दोस्तों ये गोबर गैस है इसमें मुख्य रूप से क्या पाया जाता है, कौन सा गैस? तो मीथेन गैस पाया जाता है, ठीक है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? मीथेन। अगला क्वेश्चन इलेवन में है कि कौन सा आहार मानव शरीर में नए ऊतकों की वृद्धि के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है? तो राइट आंसर दोस्तों यहाँ पे पनीर हो जाए, ठीक है। दोस्तों वहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे, बट मैं यहाँ पे ऑप्शन नहीं दे रहा हूँ क्योंकि क्योंकि यदि आप क्वेश्चन को पढ़े रहेगा तो आप आसानी से वहाँ पे अच्छे कर पाएंगे, ठीक है। यदि आप इसलिए आपको हर एक क्वेश्चन को पढ़ लेना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन ट्वेल्व में कि निम्न में से कौन एक उड़ने वाली छिपकली है? दोस्तों वहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे, तो ये जो डेक्रो छिपकली है दोस्तों ये उड़ने वाली एक छिपकली है, ठीक है। अगला क्वेश्चन थर्टीन में है कि अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? दोस्तों ये जो अंगूर है जितने भी खट्टे पदार्थ होते हैं दोस्तों, जितने भी खट्टे फल होते हैं उसमें कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो टार्ट्रिक अम्ल, ठीक है। राइट आंसर क्या हो गया? टार्ट्रिक अम्ल। अगला क्वेश्चन फोर्टीन में है कि कैंसर संबंधित रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों कैंसर कैंसर संबंधित ये जो रोग का अध्ययन कहलाता है ये कहलाता ओन्कोलॉजी, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा? तो ओन्कोलॉजी। अगला क्वेश्चन फिफ्टीन में क्या पूछा गया कि घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? दोस्तों आपको बताना है कि घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? तो किंग कॉबरा एक ऐसा सांप है दोस्तों जो अपने लिए घोंसला बनाता है। राइट आंसर किंग कॉबरा हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों मैं इस प्रकार से हम लोगों लोगों ने टोटल फिफ्टीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कर लिया, ठीक है। आपको बताना है दोस्तों कि मैंने ये जो कोशिका का खोज है ये किसके द्वारा किया गया था और कब किया गया था, ठीक है। मैंने इस क्वेश्चन का आंसर पहले ही बताया, तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिखना है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट नहीं करते, मैं हर एक स्टूडेंट का कमेंट पढ़ता हूँ, इसलिए आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा। और इसी तरह और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानना चाहते हैं दोस्तों तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर के वीडियो देख सकते हैं, वहाँ पे General test के और भी बहुत सारे जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा दिए, ठीक है। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उन लोगों को दिल से धन्यवाद, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों इस चैनल के माध्यम से मैं आप लोगों के लिए और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाते रहूंगा। फिर फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।